आप सभी को राम राम, कैसे आप लोग? तो आप लोगों को तो पता है कि इंडियन मार्केट में कैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर मौजूद है, मतलब कैसा इवेंट अवेलेबल है, हर प्राइस रेंज के अंदर में अवेलेबल है। सस्ते सस्ता ले लो, महंगे से महंगा ले लो, क्योंकि सबसे सस्ता आता है अट्ठाईस हज़ार का, सबसे महंगा आता है चार पाँच लाख का, जो कि आम आदमी खरीद सकता है। मतलब इससे महंगे भी आते हैं, ऐसी बात नहीं है, मगर वो छोड़ो, मैं बात करता हूँ जो बजट में आते हैं उनकी। तो अगर आप लोग एक बजट फ्रेंडली, अच्छी माइलेज वाला और अच्छे फीचर वाला स्कूटर लेने की प्लानिंग कर रहे हो, मतलब आपका बजट सत्तर हज़ार के आसपास है, तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं काफ़ी अच्छे स्कूटर बताने वाला हूँ जिनकी रेंज सौ किलोमीटर के ऊपर है, मतलब एक सौ बीस के भी ऊपर है। कुछ कुछ की बात करूँ मैं, कुछ कुछ स्कूटर की एक सौ बीस के भी ऊपर है, मतलब दो या तीन की स्कूटर की ऐसी है इतनी ऊपर है, जिनको आप इतने कम बजट में खरीद सकते हो बजाज चेतक के मुकाबले, क्योंकि बजाज चेतक आपको एक लाख के ऊपर ही मिलता है और वो रेंज देता है पचासी से पचानवे की। बस बस ये बजाज की कंपनी के अपने पैसे ले रहा है, इसीलिए। तो अगर आप लोग भी कोई सस्ते में अच्छा स्कूटर देख रहे थे तो भाई वीडियो देख लेना पूरी एंड तक, क्योंकि आपके फ़ायदे की वीडियो, क्योंकि इसके अंदर अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक स्कूटर है और अच्छी रेंज के साथ है, इसीलिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब कर देना, वरना नेता वाले का आ जाएंगे कि बोलेंगे भाइयों बहनों हमको वोट दो, हम महंगाई कम करेंगे, काला धन लाएंगे, रुपया का जो मूल्य वो बढ़ाएंगे, वो नहीं उल्टा होता जा रहा है, महंगाई आती जा रही है, काला धन बढ़ता जा रहा है, रुपया गिरता जा रहा है, इसीलिए तो नेता वाले काम ना करो, कर दो सब्सक्राइब। और बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो जो पहला स्कूटर है वह है OkinawaRidgePlus। OkinawaRidgePlus आपको दो कलर ऑप्शन अवेलेबल होती है, डार्क ब्लू और ऑरेंज और ग्रे का कॉम्बिनेशन। ये दो कलर ऑप्शन मिलता है आपको, आप लोग इनमें से कोई सब कंसिडर कर सकते हो। इसका जो रियल कॉम्पिटिशन है इंडियन मार्केट के अंदर वह है हीरो इलेक्ट्रिक और यो बाइक, क्योंकि ये सारी कंपनी सेम रेंज के अंदर स्कूटर निकालती है और सेम बजट के अंदर में। और OkinawaRidgePlus का आपको सिर्फ एक वेरिएंट अवेलेबल होता है और उसकी जो प्राइस स्टार्ट होती है जो कि होती है सड़सठ हज़ार से। OkinawaRidgePlus के अंदर आपको तीन पॉइंट तीन किलोवाट की लिथियम बैटरी मिल जाती है जो कि डिटैचेबल होती है, और इसके साथ इसके अंदर आपको सत्रह सौ वोल्ट के पावर जनरेट करने वाली बी एल डी सी मोटर मिल जाती है जो कि वाटरप्रूफ मोटर होती है। इस स्कूटर की जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो डेढ़ सौ किलोग्राम तक की है, और इस बैटरी की चार्जिंग को लेकर कंपनी दावा करती है कि इसकी जो बैटरी है फुल चार्ज हो जाएगी दो से तीन घंटे में, और ये स्कूटर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता। अगर मैं रेंज की बात करूँ OkinawaRidgePlus की, तो इसकी जो रेंज है वो चौरासी किलोमीटर तक की है और इसकी जो टॉप स्पीड है वो पैंतालीस किलोमीटर पर आवर्स की है। अगर मैं ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूँ OkinawaRidgePlus की, तो इसके फ्रंट और रियर पे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं, उसके साथ ही आपको ई ए बी एस मिल जाता है, और उसके साथ इसके अंदर आपको अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, और जो इसके व्हील हैं वो दस इंच के हैं। और अगर मैं सस्पेंशन की बात करूँ तो इसके फ्रंट में आपको हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक फोक मिल जाते हैं और रियर साइड में double shocker with dual tube technology मिल जाती है। अगर मैं डायमेंशन की बात करूँ OkinawaRidgePlus की, तो इसकी जो लंबाई है सत्रह सौ चालीस मिलीमीटर की है, चौड़ाई छः सौ अस्सी मिलीमीटर की है, ऊंचाई एक हज़ार पचहत्तर मिलीमीटर की है, और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो साठ मिलीमीटर का है, और इसकी जो सीट हाइट है वो सात सौ पैंतीस मिलीमीटर पे है। ओकिनावा कंपनी अपनी रिज की बैटरी और मोटर पर तीन साल की वारंटी दे रही है।
और अगर मैं फीचर की बात करूँ ओकिनावा रिज प्लस की, तो इसके अंदर आपको digital odometer, stand alarm, regenerative braking system, reverse mode. इसका जो डिस्प्ले है वो टच स्क्रीन नहीं है, मतलब नॉर्मल है, बटन से आपको ऑपरेट करना पड़ेगा। इसके साथ इसके अंदर आपको D I Ls, mobile app connectivity, G P S और navigation, central locking system, parking assist, anti theft system, geo fencing, front storage box, under seat storage, digital speedometer, U S B charging point, L E D headlight, L E D tail light, L E D turn signal lamp, L E D pass light, keyless entry, find my scooter function, immobilisation, trips, secure parking, tracking and monitoring, maintenance and insurance reminder, battery information, speed alert and driver source. Okinawa Ridge का जो बूट स्पेस है वो सत्तर लीटर का है और इसके साथ इसके अंदर आपको लो बैटरी इंडिकेटर जैसे कई सारे फीचर मिल जाते हैं। अगर मैं इसकी रनिंग कॉस्ट की बात करूँ तो अगर आप लोग इसको डेली चालीस किलोमीटर चला रहे हो तो आपका खर्चा आएगा चार सौ रुपये पर मंथ का। मंथ के हिसाब से खर्चा है, कोई बिजली का जो रेट है वो अलग अलग हो सकता है, दिल्ली के अकॉर्डिंग मैंने बताया। तो बात करते हैं हीरो ऑप्टिमा सी एक्स के बारे में, जो कि डुअल बैटरी है। अगर मैं प्राइस की बात करूँ HeroElectricOptimaCX dual battery की, तो इसकी जो प्राइस है वो सतहत्तर हज़ार चार सौ नब्बे रुपये है, जो कि एक्चुअल प्राइस है। और ऑन रोड दिल्ली में ये पचासी हज़ार के आसपास पड़ेगी आपको, सारे टैक्स लगने के बाद। इस स्कूटर के अंदर आपको बारह सौ वाट की इलेक्ट्रिक मोटर मिल जाती है और इसकी जो बैटरी है वो चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाती है और ये वो फुल चार्ज होने के बाद आपको एक सौ चालीस किलोमीटर की रेंज देती है। और अगर मैं फीचर की बात करूँ इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की, तो इसके अंदर आपको digital speedometer, cruise control, walk assist, remote start और पुश बटन स्टार्ट जैसे कई सारे फीचर मिल जाते हैं। Hero Optima six dual battery की जो टॉप स्पीड है वो पैंतालीस किलोमीटर पर आवर्स की है और इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो हब मोटर है और इसकी जो बैटरी है वो इक्यावन पॉइंट दो वोल्ट की है। इस स्कूटर के अंदर आपको रिवर्स असिस्ट मिल जाता है। तो जो तीसरा स्कूटर है वो है BounceInfinityE1। जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो डिमांड है काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही है, इसी वजह से इसका जो मार्केट है काफ़ी गर्म है। बहुत सारी इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनियां बहुत सारे ऑप्शन के साथ अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च कर रही है मार्केट के अंदर। तो जो हम बात कर रहा था BounceInfinity के बारे में, तो इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है एक्स शोरूम दिल्ली के अंदर वो पैंतालीस हज़ार रुपये है और ये मैक्सिमम जाती है सत्तर हज़ार के आसपास। और अगर आप लोग चाहें तो इसके अंदर आप ई एम आई का ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं आपको ये डिटेल बता रहा हूँ, ये मैंने खुद कैलकुलेट की थी बाइक देखो डॉट कॉम पे, और उस पर जो इंटरेस्ट रेट था वो नौ पॉइंट सात परसेंट था। और आपको तो पता है BounceInfinityE1 दो ऑप्शन में अवेलेबल है, बैटरी के साथ और बैटरी के बिना, तो दोनों की कीमत तो ई एम आई में अंतर होगा। तो अगर आप लोग BounceInfinityE1 को बिना बैटरी का खरीदते हो तो आपको चार हज़ार नौ सौ रुपये की डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी। और उसके बाद अगर हम लोग सेम इंटरेस्ट रेट लें नौ पॉइंट सात परसेंट का, तो आपका लोन रहेगा चवालीस हज़ार एक सौ अस्सी रुपये। और अगर आप लोग उसे छत्तीस महीने की ई एम आई बनाते हो तो इसकी ई एम आई बनेगी चौदह सौ सोलह रुपये की, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। और अगर आप लोग इसको बैटरी के साथ खरीदते हो तो आपकी डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी छः हज़ार नौ सौ रुपये की। जो इंटरेस्ट रेट है नौ पॉइंट सात परसेंट का, उसके हिसाब से आपकी जो लोन बनेगा वो बनेगा बासठ हज़ार निन्यानवे रुपये का। और इसकी जो ई एम आई बनेगी छत्तीस महीने के हिसाब से वो बनेगी उन्नीस सौ बानवे रुपये मंथली। जैसे कि आप लोगों को पता है बाउंस इलेक्ट्रिक स्कूटर की इलेक्ट्रिक व्हीकल स्टार्टअप कंपनी है, और BounceInfinity इस कंपनी का पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर है जिन्होंने इसे मार्केट के अंदर उतारा है। ये आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हो, एक सब्सक्रिप्शन मॉडल में, दूसरा खरीद के। वो जैसे कि मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया है कि BounceInfinity E1 को आप लोग दो तरीके से खरीद सकते हो, बैटरी के साथ और बैटरी के बिना। तो अगर आप लोग बैटरी के साथ खरीदते हो तो इसकी जो कीमत है टोटल वो सत्तर हज़ार रुपये के आसपास है। और अगर आप लोग बिना बैटरी के खरीदते हो और बैटरी को एज ए सर्विस सब्सक्राइब करते हो तो इस स्कूटर की जो कीमत है वो सिर्फ छत्तीस हज़ार रुपये रह जाती है। और आपको बैटरी यूज़ करने के लिए अपने स्कूटर के लिए मंथली चार्जेस देने पड़ते हैं, जो कि आप लोग उसे रेंट मान सकते हो या कुछ ही मान सकते हो। तो मैं थोड़ा बताता हूँ कि BounceInfinity E1 के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। ये जो स्कूटर है रेट्रो मॉडर्न थीम पे बेस्ड है। इस स्कूटर का जो फ्रंट प्रोफाइल है नए लुक के साथ काफ़ी अट्रैक्टिव है। इस स्कूटर के अंदर रेट्रो प्लस मॉडर्न दोनों डिजाइन शामिल किए गए हैं। इसके अंदर आपको LED projector headlamp, integrated LED day time running light, Bluetooth के साथ digital instrument cluster, alloy wheel और एलईडी टेल लाइट। और इसके साथ ही इसके सीट के नीचे आपको काफ़ी अच्छा स्टोरेज स्पेस मिल जाता है। BounceInfinity E1 के अंदर आपको ट्यूबलेस टायर मिलते हैं जो कि बारह इंच के अलॉय व्हील होते हैं। ब्रेकिंग के लिए इसके अंदर आपको 230 मिलीमीटर के फ्रंट डिस्क मिलते हैं और पीछे की तरफ 203 मिलीमीटर के हाइड्रोलिक ब्रेक मिल जाते हैं। स्कूटर की जो सीट हाइट है वो 780 मिलीमीटर पे है और ग्राउंड क्लियरेंस 155 मिलीमीटर पे है। BounceInfinity E1 का जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है इसकी जो बैटरी है वो I P sixty seven rated है और इसके अंदर आपको स्वैपेबल बैटरी मिलती है जो कि दो किलो वाट की होती है। इस बैटरी पैक को rear wheel based B L D C hub motor के साथ जोड़ा जाता है। इस स्कूटर के अंदर आपको तीन अलग अलग राइडिंग मोड मिल जाते हैं, जैसे कि ड्रैग, इको और पावर। पावर मोड के अंदर इस स्कूटर की जो टॉप स्पीड है वो पैंसठ किलोमीटर पर आवर्स की है। वहीं ये जो स्कूटर है एक बार फुल चार्ज होने पे आपको पचासी किलोमीटर की रेंज देगा। तो चौथा स्कूटर है वो है AmpereZeal। स्पेसिफिकेशन की बात करूँ AmpereZeal की, तो इसके अंदर कंपनी ने साठ वोल्ट की बैटरी दी है जो कि लिथियम आयन बैटरी है। और इसके साथ इसके अंदर आपको बारह सौ वोल्ट की मोटर मिल जाती है जो कि बी एल डी सी मोटर होती है। और कंपनी दावा करती है कि जो स्कूटर है ये पाँच से छः घंटे में फुल चार्ज हो जाएगा अगर आप लोग इसको नॉर्मल चार्जर से चार्ज करते हो। और कंपनी के द्वारा अवेलेबल कराए गए बैटरी पैक को एक बार फुल चार्ज करने पे आप लोग पचासी से नब्बे किलोमीटर चला सकते हो। मतलब इसकी जो रेंज है वो पचासी से नब्बे किलोमीटर की है। और इसकी जो टॉप स्पीड है वो पचास से पचपन किलोमीटर पर आवर्स की है। और इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के फ्रंट और रियर पे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। और उसके साथ इसके अंदर अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर भी कंपनी ऑफर करती है। और अगर मैं फीचर की बात करूँ AmpereZeal की, तो इसके अंदर आपको charging point, D R L, digital clock, digital speedometer, remote start, push button start, digital instrument console, anti theft alarm, find my scooter और हार्मोनिक ब्रेकिंग सिस्टम जैसे कई सारे फीचर मिलते हैं। अगर मैं कीमत की बात करूँ AmpereZeal की, तो इसकी जो एक्सशोरूम प्राइस है वो बहत्तर हज़ार रुपये है। तो जो पांचवा स्कूटर है वह है मैग्नस एक्स। मैग्नस एक्स की जो प्राइस रखी है कंपनी ने वो रखी है अड़सठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जो कि एक्सशोरूम प्राइस है और ये पुणे के अंदर है। और कंपनी का ये भी कहना है कि ये कीमत अलग अलग स्टेट के अंदर अलग अलग हो सकती है, जैसे कि उस स्टेट के अंदर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की पॉलिसी है उसके अंदर कहीं आपको सस्ता मिलेगा, कहीं आपको महंगा मिलेगा। और कंपनी का ये भी कहना है कि अगर आप लोग मैग्नस एक्स को फेस्टिवल सीजन में खरीदते हो तो इस पर आपको कई सारे डिस्काउंट मिलेंगे। अगर मैं फीचर रेंज की बात करूँ मैग्नस एक्स की, तो इस स्कूटर को आप लोग सिंगल चार्ज पे 121 किलोमीटर तक चला सकते हो बड़े आराम से, मतलब इसकी रेंज 121 किलोमीटर तक की है। और इसके अंदर आपको दो मोड मिल जाते हैं, सुपर सेवर इको मोड और पावर मोड।
कंपनी के दावे के अकॉर्डिंग इसकी टॉप स्पीड है वो तिरपन किलोमीटर पर आवर्स की है और ये स्कूटर सिर्फ 10 सेकंड में जीरो से चालीस की स्पीड पकड़ लेता है। और अगर फीचर की बात करूँ तो इसके अंदर पावरफुल एलईडी हेडलाइट, चौड़ी सीट, ज़्यादा leg room space, keyless entry, anti theft alarm और व्हीकल फाइंडर जैसे कई सारे फीचर मिल जाते हैं। इस स्कूटर के अंदर जो इसकी बैटरी है वो डिटैचेबल है, मतलब आप लोग निकाल के आराम से चार्ज कर सकते हो। और इस स्कूटर की जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो डेढ़ किलोग्राम की है और इसके अंदर आपको बारह सौ वोल्ट की बी एल डी सी मोटर मिल जाती है। मैग्नस एस की बैटरी को चार्ज होने में छः से सात घंटे का समय लगता है नॉर्मल चार्जर से, और इसके अंदर फास्ट चार्जिंग फैसिलिटी आपको नहीं मिलती है, मतलब आपको नॉर्मल चार्जर से चार्ज करना पड़ेगा। और अगर ब्रेकिंग की बात करें तो इसके फ्रंट और रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं, उसके साथ ही आपको ट्यूबलेस टायर और अलॉय व्हील मिल जाते हैं जो कि दस इंच के होते हैं। और अगर सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक मिल जाते हैं और रियर में कॉइल स्प्रिंग मिल जाते हैं। अगर मैग्नस एस के डायमेंशन की बात की जाए तो इसकी जो लंबाई है एक हज़ार नौ सौ बीस मिलीमीटर की है, चौड़ाई छः सौ पचासी मिलीमीटर की है और ऊंचाई ग्यारह सौ बीस मिलीमीटर की है। और इसका जो व्हील बेस है वो तेरह सौ नब्बे मिलीमीटर पे है। और मैग्नस एस का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ सैंतालीस मिलीमीटर पे है। एम्पियर कंपनी अपनी मैग्नस एस की बैटरी पर तीन साल या बीस हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी दे रही है, मतलब जो पहले आ जाए उस तक की वारंटी है। और इसकी इलेक्ट्रिक मोटर पे भी सेम वारंटी दे रही है तीन साल या बीस हज़ार किलोमीटर तक की। और इसकी जो बैटरी की कैपेसिटी है वो दो पॉइंट दो किलो वाट की है।
तो ये जो पांचों स्कूटर हैं इनको आप लोग सत्तर हज़ार बजट में खरीद लोगे और ये काफ़ी अच्छे स्कूटर हैं, उनकी रेंज भी काफ़ी अच्छी है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी से स्कूटर की 120 के ऊपर है जिनको आप लोग लोगे इस लिस्ट में से, तो उनके अंदर फीचर तो ऑटोमेटिकली मिल ही जाएंगे, ऑब्वियसली बात। और आपको इनडायरेक्ट सब्सिडी तो मिल जाएगी, डायरेक्ट किसी किसी से मिलेगी, सब पे नहीं मिलेगी डायरेक्ट सब्सिडी, इनडायरेक्ट सब पे मिलेगी, मतलब टैक्स में रिबेट मिलेगी आपको, रजिस्ट्रेशन में थोड़ी रिबेट मिलेगी, ऐसे रिबेट मिल जाएगी जिससे कि आपके पैसे बचेंगे। इसीलिए बाकी अगर आप लोग इनमें से कोई सा भी कंसिडर करते हो तो भाई मेरे को ज़रूर टैग करना, मेरे को बड़ी खुशी होगी, मेरे को लगेगा कि भैया मेरी इन्फॉर्मेशन लोगों के काम आ रही है, लोगों के पैसे बच रहे हैं इस महंगाई के दौर में। बाकी अगर आप लोगों को बाइक का रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, पर्टिकुलर वीडियो चाहिए, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम वीडियो कर सकते हो, चाहो तो फॉलो भी कर सकते हो। बाकी इस वीडियो से इतना ही गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लगी तो आपको पता है क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो बाय बाय, टेक केयर।